नमशकार पूर्व केंद्रिय मंत्री उमा भारती ने कहा है कि वहाँ गंगा से जोड़े काम पर ध्यान देना चाहती है इसलिए उन्होंने लोगसभा चुनाओ ना लड़िने का फैसला किया है और अपने इस फैसले से प्यम नरेंद्र मोदी को अबगत करा दिया था उमा भारती ने कहा कि वहाँ चाहती है कि वीजेपी अपने दम पर 400 का आफ़रा पार करें उमा भारती ने कहा अगर मैं लोगसभा चुनाओ लगती हूँ तो संसदिय छेत्र की जिम्मेदारी और गंगा नदी का काम साथ नहीं हो सकता है मुझे गंगा नदी से जोगे काम के लिए दो साल की आजादी चाहिए पूरा प्लान तयार है सारी अनुमती लेली गई है किवल स्पीड कम हुई है होपा में मीडिय से बातचीत में उमा भारती ने कहा कि अगर मैं चुनाओ लगी तो संसदिय छेत्र की जिम्मेदारी का निर्वहन और उसके साथ गंगा का कारे का मेल नहीं हो पाएगा पूरा प्लान तयार है मंजूरी मिल चुकी है केवल गती कम हुई है उसके कई कारण है पियम मोदी के गंगा में बहुत आस्ता है पियम मोदी ने मुझसे कहा है कि तुम यह बात बी एल संतोष जी से कह देना पूर्व स्नियम उमभार्थी ने आगे कहा कि 22 जनवरी की बात के बाद दो माला लेकर उननाव आई और गंगा जी में अर्पित की और कहा कि आपका काम दो वर्षों में संपन्न करूंगी क्योंकि आपका काम तो संपन्नता की और ही था 24 परवरी को संगछन के मंतरी को मिली उनका नाम नहीं ले सकती क्योंकि वहाँ बीजेपी के नहीं है लेकिन हम सब के लिए महत्वपूर है मैंने संतोष जी से कहा कि आपको जरूरत पड़ेगी तो चुनाओ रचार करूंगी मोदी जी के नेत्रतू में बीजेपी 400 से ज्यादा सीटे लाए यहां मेरा भाव है मैं चुनाओ लगने की घोशना कर चुकी थी लेकिन गंगा के काम के लिए मेरे लिए और कुछ महत्वपूर नहीं रखता है